घरीलू उपाय में आपका स्वाज़त है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे अगर आप खाना बनाते वक्त जो चीजे बच जाती हैं उसका आप दुबारा इस्तमाल कैसे कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अन्त तक देखते रहें रसोई में काम करते वक्त कभी कबार चावल का माड़ बच जाता है तो कभी उबली सबजियों का पानी ऐसे में कई लोग इन चीजों का फैक देते हैं लेकिन ये चीजे कभी कबार फायदिमन साबित होती हैं इसके अंदर बहुत सारे पॉस्टिक गुर्ण होते हैं आईए हम आपको बताते हैं कि आप बच वही चीजों का दुबारा किस तरह से इस्तमाल कर सकते हैं चावल उबलने के बाद जो माड़ बच जाता है उसमें नीबू का रस मिलाकर अपने बालों में लगाएं इससे आपके बाल चमकदार और मुलायम हो जाएंगे अगर किसी को दस्त लगे हो तो उसे चावल के पानी में शहएद मिला कर दें इससे काफी आरा मिलता है पनीर के बचे हुए पानी को जो पानी बचा हुआ है उससे आप आटा गुतले इस आटे की पूरी बनाएं ये काफी स्वादिश्ट होती है अगर आप मिक्स वेज कटलेट बना रहे हैं और सबजी उबालने के बाद पानी बच जाता है तो उससे फेके नहीं आप उस पानी को सूप में या दाल पकने में इस्तमाल कर सकते हैं जिससे दाल का टेस्ट भी ज्यादा बढ़ जाता है तो दोस्तों आशक करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी सीख गये होंगे बच्चे हुए जो खाना पकाते वक्त जो चीजे बच्ची होती हैं उसका इस्तमाल कैसे करना चाहिए और इसके अलाव और भी कुछ आप जानते हो अगर कोई तरीका जानते हो बच्चे हुए खाने को इस्तमाल करने का तो हमें कमेंट बॉक्स में लेकर बताना ना बूले और अगर आपने हमारा यूटीब चैनल घरे लूपाय सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरन सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे महत्पूर जानकारी वड़े वीडियो मिलते रहे मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार